हेलो दोस्तों, मैं हूं उदय रंजन और एक और वीडियो यहां पे लेके मैं हाजिर हूं। और इसमें हम लोग आज जानेंगे दोस्तों कि आज निफ्टी इतना अच्छा मूवमेंट दिया था, आप लोग देख देखने वाला था आज का मूवमेंट दोस्तों, जो दो बजे के बाद यहाँ पे निफ्टी में और निफ्टी का ऑप्शंस ले रखा था, बाई कर रखा था, वो बहुत ही ज़्यादा ऊपर गया। और वो भी कॉल ऑप्शन जो बाई कर रहा था वो क्यों गया दोस्तों, यहाँ पे आप लोग को एक डेटा मैं यहाँ पे बताऊँगा, उसको आप लोग देखिएगा, उस डेटा का कितना इंपॉर्टेंस है और वो डेटा आपको ये बताएगा कि कल का मार्केट कहाँ जाने वाला है। तो आइए हम लोग अभी इसका ओवरव्यू देखते हैं और डेटा यहाँ पे इंटरप्रेट करने का कोशिश करेंगे दोस्तों। तो देखिए ये वाला आज का निफ्टी का चार्ट आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे निफ्टी लिखा हुआ है दोस्तों, निफ्टी फिफ्टी का ये इंडेक्स है, निफ्टी फिफ्टी के इंडेक्स का ये चार्ट है। और यहाँ पे ये देखिए हमारा जो कल का मार्केट, ये वाला आप लोग देख सकते हैं कि कल का मार्केट ये तेरह तारीख का है दोस्तों। तेरह तारीख को तेरह, चौदह और पंद्रह और ये सोलह तारीख का था। तो इसमें बीच में आप लोग यहाँ पे एक ये लगा लीजिएगा, वो सिक्सटीन का होगा। मैं इसको जूम करके दिखा दूंगा आपको। तो यहाँ पे अगर आप लोग देख सकते हैं तो इसका सपोर्ट पहले आप लोग ढूंढने का कोशिश कीजिए। देखिए अगर मैं इसका सपोर्ट यहाँ पे दो दिन के अंदर का, मैंने वन वीक का सपोर्ट बताया था आप लोग को, एक परसों वीडियो बनाया था उसमें। तो यहाँ पे अगर आप देखना चाहेंगे इसका सपोर्ट भी अगर आप लोग देखना चाहेंगे दोस्तों, तो यहाँ से अगर मैं आपको बताऊं, देखिए ये है हमारा, देखिए बी इक्कीस हज़ार आठ सौ के आसपास में मार्केट गया था तेरह तारीख को। तेरह तारीख को यहाँ पे डाउन साइड में एक मूवमेंट आया था दोस्तों। ये वाला जो मूवमेंट है ये डाउन साइड में, डाउन साइड का जब भी मूवमेंट आता है उसमें ज़्यादा पैसा लोग कमाता है, और अपर मूवमेंट जब भी आता है दोस्तों उसमें ज़्यादा पैसा लोग नहीं कमा पाता है। इसीलिए अगर आपको ट्रेड करना है तो आप लोग डाउन साइड में ज़्यादा ज़्यादा पैसा इसमें लगा सकते हैं और यही एक स्ट्रेटजी होता है जिससे ज़्यादा पैसे लोग कमाते हैं। तो देखिए यही मेंटालिटी जो है, यही मेंटालिटी रिटेल इन्वेस्टर में भर भर के है, और वही मेंटालिटी के चलते देखिए आज मार्केट यहाँ पे ऊपर की तरफ में गया। ये स्ट्राइक प्राइस बाईस हज़ार एक सौ, बाईस हज़ार दो सौ, बाईस हज़ार तीन सौ को क्रॉस करके बाईस हज़ार चार सौ को जब क्रॉस किया इसने, और बाईस हज़ार चार सौ को जब गया यहाँ पे और क्रॉस किया, तब जाके एक थोड़ा सा डाउन मूवमेंट देके यहाँ पे मार्केट क्लोज हुआ है दोस्तों। तो देखिए स्ट्राइक प्राइस को उड़ाते गया आज, आज मार्केट, और वो भी कितने देर में, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे अगर आप लोग, आप लोग देख सकते हैं तो दो बजे से, दो बजे से दो बज के, दो नहीं तीन बज के पंद्रह मिनट तक मार्केट यहाँ पे ऊपर गया है दोस्तों। दो बजे से लेके ये जैसे स्टार्ट हुआ खूब इसमें मूवमेंट आना स्टार्ट हो गया और एक ही बार ये मोमेंटम के साथ ऊपर जाने लगा। और इसी का इंतजार तो सब करते हैं दोस्तों, इसी, इसी का इंतजार करते हैं। और वो क्यों हुआ, आज निफ्टी का एक्सपायरी था और एक्सपायरी के दिन तो आप जानते हैं चार चीज़ें कॉमन है, चार चीज़ें होती है आप लोग को। सबसे पहले मैं बता दूं कि यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा दोस्तों, सबसे पहला कॉमन चीज़ जो है उसको हम लोग बोलते हैं शॉर्ट कवरिंग।
ठीक है, शॉर्ट कवरिंग। ये चार चीज़ों को आप लोग समझिएगा दोस्तों। चार चीज़ें अगर आप मार्केट में समझ गए तो एक्सपायरी के दिन आप लोग पैसा बना सकते हैं, और वो भी मोमेंटम के साथ। दूसरा होता है हमारा दोस्तों long buildup, long buildup, long buildup से यहाँ पे पैसा बनाते हैं। लॉन्ग बिल्डअप ये स्लो मोशन में होता है, ठीक है। लॉन्ग धीरे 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 बन रहा है, लेकिन एक ही बार जब शॉर्ट कवरिंग आती है दोस्तों, यहाँ पे एकदम ही मार्केट ऊपर की तरफ में जाता है। तीसरा अगर हम लोग देखें शॉर्ट, शॉर्ट बिल्डअप, और चौथा चीज है हमारा, अब आप लोग बताइए इसमें क्या होगा, लॉन्ग, लॉन्ग कवरिंग नहीं बोलते हैं, लॉन्ग स्क्वायर अप बोलते हैं, ठीक है। लॉन्ग यहाँ पे कट रहा है, यहाँ पे देखिए शॉर्ट कवरिंग क्या है दोस्तों, शॉर्ट कवरिंग मतलब कि शॉर्ट के पोजीशंस को काटा जा रहा है। देखिए यहाँ पे जब यहाँ पे मार्केट आया था, सब लोगों ने क्या किया था, यहाँ से एकदम शॉर्ट, अब तो मार्केट एकदम नीचे जाएगा, एकदम ही नीचे जाएगा, अब कोई दिक्कत, इलेक्शन में, इलेक्शन का यहाँ पे हवाला दिया जा रहा था कि भाई इलेक्शन में मोदी जी हारेंगे तो यहाँ पे मार्केट नीचे आएगा तो और भी ज़्यादा। तो यहाँ पे अमित शाह जी का यहाँ पे एक बयान आया था कि नहीं भाई आप लोग मार्केट में खूब बाई कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, मार्केट ऊपर जाएगा। तो देखिए ये वाला जो होता है ये शॉर्ट बिल्डअप होता है। देखिए शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है और ये वाला जो है थोड़ा थोड़ा शॉर्ट कवरिंग है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देखिए शॉर्ट कवरिंग है, ठीक है, लॉन्ग बिल्डअप नहीं है। लॉन्ग बिल्डअप कब होगा, जब यहाँ पे एक सपोर्ट पे जाएगा मार्केट, यहाँ पे यहाँ पे ऐसे जाएगा, धीरे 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 ऐसे जाएगा, लॉन्ग बिल्डअप होगा, ठीक है। यहाँ तो मार्केट क्या हुआ है, मार्केट तो यहाँ पे शॉर्ट हो रहा था, शॉर्ट को यहाँ पे धीरे धीरे कवर कर रहा है। आज क्या हुआ है, मार्केट ने जितने भी शॉर्ट कवरिंग वाले थे, शॉर्ट किए हुए थे, शॉर्ट कवरिंग वाले, शॉर्ट वाले को एक ही बार निकाल दिया। ऐसे में क्या होता है, ऐसे मोमेंटम में क्या होता है, जब मार्केट ऊपर जाता है दोस्तों, तो ऐसे मोमेंटम में आप लोग देखिएगा कभी भी, ऐसे मोमेंटम में क्या होता है, जो शॉर्ट वाले लोग थे वो यहाँ पे भागना स्टार्ट कर देंगे, भागना स्टार्ट कर देंगे तो क्या होगा, 22,100 का स्ट्राइक प्राइस टूटेगा। फिर यहाँ वाले, यहाँ वाले का स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, 22,200 वाले भागना स्टार्ट हो जाएंगे। उसके बाद क्या हुआ कि यहाँ पे 22,300 वाले भी लोग भागना स्टार्ट कर दिए। यहाँ पे जिन्होंने पुट बाई कर रखा था, पुट का तो आज बुरा हाल हो गया एकदम, पुट बाई कर रखा था उन्होंने, क्या वो क्या होंगे, यहाँ से निकलना स्टार्ट होंगे। तो क्या होगा, मार्केट में और भी तेजी आएगा। देखिए ये चारों चीजों को समझिएगा तो यहाँ से आप लोग को बात समझ में आएगा कि आखिर मार्केट में होता क्या है, ठीक है। यहाँ 22,100 का जब मार्केट ने तोड़ा ऊपर की तरफ में, और ये होता है 2.15, दो पंद्रह का मार्केट बहुत ही ज़्यादा वोलेटाइल होता है। वोलेटाइल मतलब इन द सेंस कि यहाँ से मार्केट ये एक डायरेक्शन पकड़ता ही पकड़ता है, वोलेटाइल नहीं, ये तो हमारा डायरेक्शनल हो जाता है दो पंद्रह में। और जिस दिन इसके पहले दो पंद्रह के पहले अगर मूवमेंट कोई दे चुका है तो यहाँ पे आके वोलेटाइल हो जाता है। तो ये किस लिए होता है, यूरोपियन मार्केट खुले होते हैं डेढ़ बजे, एक बजे, C S C, F T S C और ये जो डी ए एक्स है वो सब खुला रहता है, तो उसके चलते यहाँ पे थोड़ा सा डेढ़ बजे के आसपास वोलेटिलिटी रहती है। लेकिन उसके बाद मार्केट में एक स्टेबिलिटी आती है और मार्केट क्लोज होना रहता है, ये India का मार्केट का, इंडियन मार्केट, तो इसीलिए यहाँ पे एक डायरेक्शनल मूवमेंट आता है। ये कंफर्म नहीं है, लेकिन यहाँ पे 90% चांसेस होता है कि मूवमेंट आता है। तो ये हमारा दो बजे दो पंद्रह का मार्केट था, ये यहाँ से ऊपर की तरफ में गया और ये आज हुआ है हमारा शॉर्ट कवरिंग। शॉर्ट कवरिंग हुआ है, जो लोग यहाँ पे शॉर्ट किए हुए थे एकदम धाए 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 निकलने लगे, मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ में जाने लगा। ठीक है, आप लोग लॉन्ग बिल्डअप आप लोग समझ जाइएगा, जब भी लॉन्ग धीरे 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 ऐसे बिल्डअप होना, होना दिखा, दिखाई दे आपको, तो इसको हम लोग लॉन्ग बिल्डअप कहते हैं। शॉर्ट कवरिंग मतलब कि शॉर्ट जिसने भी किया हो, शॉर्ट जिसने भी नीचे की तरफ में किया हो, एक ही बार में उसको तोड़ते हुए मार्केट ऊपर की तरफ में जाने लगे, मार्केट ऊपर की तरफ में डाला, इसको हम लोग, इसको हम लोग बोलते हैं शॉर्ट कवरिंग। ठीक है, शॉर्ट बिल्डअप, शॉर्ट बिल्डअप मतलब मार्केट धीरे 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 नीचे की तरफ में आ रहा है, यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है, मतलब मार्केट में लोग शॉर्ट पोजीशन भर भर के डाल रहे हैं, बिल्डअप हो रहा है। यहाँ पे लॉन्ग स्क्वायर ऑफ मतलब कि लॉन्ग को वो लोग काट रहे हैं, तो ये हमारा शॉर्ट कवरिंग होता है। पॉजिटिव मतलब मार्केट ऊपर जाएगा, लॉन्ग बिल्डअप मार्केट ऊपर जाएगा, शॉर्ट बिल्डअप मतलब मार्केट नीचे जाएगा, नीचे की तरफ में जाएगा, और लॉन्ग स्क्वायर ऑफ मतलब कि लॉन्ग आदमी काट रहा है तो यहाँ पे मार्केट नीचे की तरफ में जाएगा। तो ये देखिए, ये दोनों पॉजिटिव है मतलब मार्केट ऊपर जाने वाले हैं, और ये है नेगेटिव, मार्केट नीचे ले जाने वाले। तो आज का यही है दोस्तों, यहाँ से मार्केट ऐसे बिहेव किया था आज। तो चलिए यहाँ पे कुछ हम लोग सीखते हैं कि मार्केट में अगर ऐसा निफ्टी का मार्केट रहे, अगर एवरी डे रहे तो भी आप पैसा बना पाइएगा कि नहीं, ये बताइए। रिटेल इन्वेस्टर अगर ऐसे में भी अगर चाहें कि हम पैसा बना लें तो भी बड़ा मुश्किल होता है। कैसे मुश्किल होता है, आइए देखते हैं। यहाँ पे देखिए, ये मेरा ऑप्शन चेन है। ऑप्शन चेन आज का देख लीजिए, देख लीजिए, आज तो एक्सपायरी था इसलिए यहाँ जो कॉल साइड में, जो लेफ्ट साइड में जो ये वाइट वाला है, ये तो 0.05 हो गया, मतलब कि ये ख़त्म, ज़ीरो हो गया। उसके बाद ये वाला जो है हमारा इन द मनी है, ये हमारा आउट ऑफ द मनी, फिर ये out of the money put का और ये हमारा इन द मनी. तो ये हमारा स्ट्राइक प्राइस जो यहाँ पे था, ये वाला जो स्ट्राइक प्राइस है ये अभी हमारा एट द मनी चल रहा है। लेकिन यहाँ पे अगर हम लोग चार्ट देखें, देखिए मार्केट कहाँ खुला था, 22,250 पे। अभी देखिए यहाँ पे 22,403 पे बंद हुआ है, 203.30 पॉइंट यहाँ पे थ्री जीरो पॉइंट यहाँ पे बढ़ के बंद हुआ है zero point nine two percent. तो अगर यहाँ से घटा दिया जाए तो 403 में से अगर 203 आप घटा दीजिए तो चार दो सौ पॉइंट गए, दो सौ यहाँ पे था। कल का मार्केट यहाँ पे 200 के आसपास में था, ठीक है। अगर हम लोग इसका चार्ट निकालें, अगर मान लीजिए 300 मैं लेके चलता हूँ एग्जाम्पल के तौर पे, अगर मैं इसका अभी कितना प्राइस चल रहा है, एक सौ चार पॉइंट पंद्रह पे चल रहा है, एक सौ चार पॉइंट पंद्रह पे चल रहा है। चलिए इसका मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ, चार्ट दिखाऊंगा और उससे आप लोगों को पता चलेगा कि कैसे मार्केट में नए लोग जो हैं वो मार्केट में पैसा नहीं कमा पाते। चलिए दोस्तों यहाँ पे आइए, ये वाला हमारा चार्ट है। चलिए ये हमारा चार्ट है आज, ये देखिए आज का मूवमेंट जो है ये वाला हमारा आज का मूवमेंट है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आज तो अच्छा ये टोटल आज ही का है, कोई दिक्कत नहीं, एक दिन का है ये टोटल। तो यहाँ पे देखिए बीच में एक पॉजिटिव मूवमेंट आया था, कॉल साइड में ऊपर की तरफ में गया था। यहाँ से ये वाला हमारा कल, कल का क्लोजिंग है, मतलब 25 यहाँ पे मान के चलिएगा 28 पे इसका ओपनिंग होगा, ठीक है। मार्केट 28 पे क्लोज हुआ था, यहाँ पे ओपन हुआ यहाँ पे 50 के आसपास में, पहले ही वो 50 100 कम से कम मान के चलिए कि 100% का रिटर्न ये ओपन होते ही दे दिया, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव ओपन हुआ था। फिर उसके बाद ये गया 70 के आसपास में, ठीक है, 70 के आसपास में गया, लेकिन वहाँ से ऑप्शन का प्रीमियम गिरने लगा। आप लोग देखते रहिएगा मार्केट ने क्या किया। मार्केट अगर यहाँ पे आप लोग एक चीज़ देखिए, यहाँ पे अगर यहाँ हम लोग देखें कि कैसे बिहेव करता है ऑप्शन प्रीमियम, आप लोग को मैं ऑप्शन सिखा रहा हूँ दोस्तों, आप लोग सीखते रहिए, ठीक है, बहुत बहुत काम देगा। देखिए मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ कितना, आज कितना तारीख है, सिक्सटीन्थ है, सिक्सटीन्थ है। यहाँ से ये वाला हमारा मार्केट है, ये ओपन हुआ है, यहाँ पे ऊपर उठ के ओपन हुआ है, उसके बाद मार्केट गिरता गया है, गिरता गया, फिर बीच में एक बार ऊपर की तरफ में मूवमेंट दिया और फिर क्या हुआ, फिर स्टैग्नेंट हो गया। देखिए यहाँ पे अगर मार्केट नीचे की तरफ देता है पुट बढ़ना चाहिए, मार्केट ऊपर की तरफ में गया कॉल बढ़ना चाहिए। फिर यहाँ पे ये देखिए क्या हो रहा है, आप लोग यहाँ पे देखिए, अगर मैं इसका चार्ट दिखाऊं तो देखिए मार्केट यहाँ पे गिरने लगा, गिरने लगा, यहाँ पे आने लगा, गिर, गिरते गिरते तो क्या हुआ, यहाँ पे प्रीमियम गिरना स्टार्ट हो गया। लेकिन अगर मार्केट जब स्टैग्नेंट हो गया ऐसे, तो भी यहाँ पे प्रीमियम गिर रहा है, कितना, 30 के आसपास से प्रीमियम हमारा कितने पे आ गया, 3-4 रुपए पे आ गया मार्केट, जबकि स्टैग्नेंट था तो भी। यहाँ एक पॉजिटिव मोमेंटम आया, लेकिन फिर ये मोमेंटम को ख़त्म कर दिया इसने, फिर से नीचे की तरफ में ऐसे जाने लगा। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है कि अगर ये देखिए, ये वाला, ये देखिए यहाँ से गया, ये हमारा मोमेंटम स्टार्ट हुआ है यहाँ पे पाँच के आसपास में, पाँच के आसपास में मोमेंटम स्टार्ट हुआ था, पाँच रुपए के आसपास में। कुछ ही देर में ये पच्चीस तीस को पार कर गया, तीस को पार किया, लेकिन फिर से एक यहाँ पे एकदम मोमेंटम है, मतलब दो सेकंड चार सेकंड के अंदर इसका प्रीमियम क्या होता है, गिर जाता है, फिर से पच्चीस पे आता है। पचास पे जाके, ये वाला हमारा पचास का पॉइंट है, पचास पे जाके अगर मार्केट का प्रीमियम अगर पच्चीस पे आ जाए तो क्या हुआ, हाफ। अब उसमें ऐसा तो नहीं है कि आपने पच्चीस पे ही बाई किया होगा, यहाँ पे पाँच रुपये पे ही बाई किया होगा, पाँच रुपये पे बाई नहीं होता है, यहाँ कहीं आपने बाई किया होगा, मार्केट एक बार ऊपर गया फिर उसके बाद यहीं तक आ गया, तो आप लोगों ने क्या किया, यहाँ पे स्क्वायर ऑफ कर दिया, फिर मार्केट यहाँ से ऊपर गया, फिर थोड़ा नीचे आया, फिर ऊपर गया, थोड़ा नीचे आया। यहाँ से जब ये गया हंड्रेड रुपीज़ के आसपास में, हंड्रेड से एक ही बार में इसने सेवेंटी फाइव का लो मार दिया, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देखते रहिए इतना में क्या होता है, इतना वोलेटाइल, मतलब कि वोलेटाइल तो नहीं, इसका नेचर ही ऐसा है ऑप्शन का कि उसमें वीगा और थीटा रहता है, ठीक है, volatility, vega and theta. Theta जैसे जैसे कम होगा आपका ऑप्शन प्रीमियम कम होते जाएगा। वो यहाँ पे मोमेंटम तो है लेकिन थीटा उसके साथ साथ कम हो रहा है। पाँच रुपये का प्रीमियम यहाँ पे सौ रुपये गया था, आज पाँच रुपये का प्रीमियम सौ रुपये गया था। आप लोग समझ सकते हैं कि कितना परसेंट का रिटर्न हुआ था। लेकिन उसमें जब थीटा आता है, देखिए यहाँ पे अगर आप होल्ड करके भी बैठ जाइएगा, होल्ड करके भी बैठ जाइएगा तो यहाँ पे पैसा नहीं बनेगा। लेकिन अगर आप इसको आ, आ, सोचिएगा कि यहाँ पे हम बाई करें और यहाँ पे निकाल लें तो भी पैसा नहीं बनेगा। इसमें क्या होता है कि ऐसे ऐसे जब मोमेंटम मार्केट में, मोमेंटम मार्केट में आपको होल्ड करके आपको रिस्क लेना ही पड़ता है, रिस्क नहीं लीजिएगा तो यहाँ पे काम नहीं होगा। तो इसीलिए इसमें लोग पैसा नहीं बना पाते हैं। यही कारण है कि आपको जब होल्ड करना है तब आप इसमें आ, छोड़ के बाहर कर बाहर हो जाइएगा, लेकिन जब इसमें छोड़ के बाहर होना होगा तब आप इसको होल्ड कीजिएगा, ये पता नहीं चल पाता है। यही बात है ऑप्शन में कि इसमें दिक्कत आता है दोस्तों, क्योंकि इसमें थीटा को आप लोग को समझना है और इसमें ग्रीक्स को समझना है, ठीक है। ग्रीक्स को आप लोग समझ गए। अगर ग्रीक्स बहुत बढ़िया चीज़ है यहाँ पे, अगर आपने ऑप्शंस को सेल किया है, ठीक है, सेलिंग में जो थीटा होता है आपका फ्रेंड होता है, ठीक है। थीटा जैसे जैसे कम होते जाएगा ऑप्शन प्रीमियम आपका कम होते जाएगा और उसी हिसाब से आपको प्रॉफिट होते जाएगा। तो यहाँ पे ये चीज़ आपको सीखने को मिलेगा और आप लोग थीटा पे ध्यान दीजिए, ग्रीक्स पे ध्यान दीजिए। ऑप्शन में अगर आ रहे हैं तो ग्रीक्स बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और ग्रीक्स के हिसाब से ही आप लोग ट्रेड कीजिए, ठीक है। चलिए, इसमें और भी कुछ डाउट होगा आप लोग मुझे आ, कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये वाला हमारा जो पॉइंट था बाईस हज़ार एक सौ का, आ, बाईस हज़ार एक सौ का ये हमारा सपोर्ट है। अभी तो ये 392 पे गया है, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि यहाँ पे ये सस्टेन करेगा। मुझे यहाँ पे लग रहा है कि क्योंकि इसका जो आर एस आई है, R S I, R S I अभी ओवरबॉट सिचुएशन में है, ओवरबॉट सिचुएशन में है और ये 70 से ऊपर जा चुका है 80 के आसपास में। अगर फाइव मिनट्स का, फाइव मिनट्स का आप लोग लगाइएगा तो ये 80 के पास आसपास में है और 15 मिनट्स का अगर चार्ट देखेंगे तो ये हमारा 70 के आसपास में इसका आर एस आई जा चुका है। तो ये ओवरबॉट सिचुएशन में है अभी, क्योंकि यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग आया था और वो भी आज एक्सपायरी था। एक्सपायरी में क्या होता है कि यहाँ पे मार्केट ये लेवल को तोड़ रहा है, लेकिन ऑप्शन प्रीमियम उतना ज़्यादा नहीं भागता है और क्योंकि यहाँ पे मोमेंटम था इसीलिए आज मार्केट में इतना उछाल आया और आज एक्सपायरी था तो इसलिए और भी ज़्यादा शॉर्ट कवरिंग आने लगा और शॉर्ट कवरिंग के चलते आज मार्केट और भी ज़्यादा ऊपर गया। लेकिन ये मुझे नहीं लगता है कि ये सस्टेन कर पाएगा, ये थोड़ा सा तो ऐसे वो नीचे की तरफ में मूवमेंट देगा। मुझे लग रहा है कि यहाँ पे दो सौ बाईस हज़ार दो सौ बाईस पे आके ये फिर से एक बार सपोर्ट लेगा और फिर उसके बाद ऊपर जाने के चांसेस मुझे दिख रहे हैं दोस्तों। तो अगर कुछ इसमें डाउट होगा आप लोग मुझे कमेंट में बताइएगा और कुछ और भी आपको इसमें जानना होगा तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you so much दोस्तों।